केंद्रीय मंत्री निर्मला सीतारमण ने मोदी 2.0 सरकार का आखिरी पूर्ण बजट पेश किया। इस दौरान माना गया कि समाज के हर तबके का ख्याल रखा गया है। हालांकि विपक्ष को तो ये बजट नहीं भाया, लेकिन हाँ, आम जनता ने, उद्योगपतियों ने इस बजट को जरूर सराहा। इस बजट को आम जनता का बजट बताया। इसी बजट को बताते हुए एक और महत्वपूर्ण ऐलान वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किया। अमृत काल के इस पहले बजट में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने देश के विभिन्न क्षेत्रों को गति देने के लिए जो बड़े बड़े ऐलान किए, उनमें एक जो ऐलान किया वो ये भी था कि केवाईसी प्रक्रिया को पूरा करने के लिए Aadhar card की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी, केवाईसी प्रक्रिया के लिए Aadhar card की जरूरत अब इसलिए नहीं पड़ेगी क्योंकि अब से PAN card का इस्तेमाल सरकारी एजेंसियों की सभी डिजिटल प्रणाली में सामान्य पहचान के तौर पर किया जाएगा, जिसके बाद सरकार के इस फैसले से केवाईसी की प्रक्रिया काफी आसान हो जाएगी। सरकार के इस फैसले के तहत एकीकृत फाइलिंग सिस्टम के लिए अनुमति केवाईसी मानदंड आसान हो जाएगा। वैसे तो अब तक कई जगहों पर केवाईसी कराने के लिए आधार और पैन की जरूरत होती थी, लेकिन इस फैसले के बाद अब PAN card के जरिए ही केवाईसी की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इस बारे में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा कि इससे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा मिलेगा। दरअसल PAN card अपने आप में एक बहुत जरूरी दस्तावेज है। वित्त से जुड़े कई कामों में इसकी खास जरूरत हम लोगों को पड़ती है। शेयर बाजार में निवेश से लेकर कई फाइनेंशियल टास्क को अंजाम देने के लिए PAN card उपयोग में आता है। इसके अलावा नौकरी, बैंकिंग से लेकर एजुकेशन से जुड़े कई जरूरी कामों के लिए भी PAN card का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे में इस कार्ड की खास उपयोगिता हम लोगों के लिए है और सरकार ने अब इसी PAN card को जरूरी कार्ड बना दिया है। Aadhar card में जिस तरह हमारी बायोमेट्रिक और डेमोग्राफिक डिटेल्स दर्ज होती हैं, ठीक उसी तरह PAN card में भी हमारी कई महत्वपूर्ण जानकारियां दर्ज होती हैं। तभी तो अब आम जनता तक सुविधाएं आसानी से पहुंच पाएं, आम जनता आसानी से सरकारी योजनाओं का लाभ ले पाए, इसके लिए PAN card को देश का कार्ड बना दिया गया है। इसे एक बेहद जरूरी कार्ड घोषित कर दिया गया है। अब इसी से आपकी पहचान साबित होगी। PAN card से साबित होगी पहचान। अब आप PAN card से वित्तीय लेन देन के साथ पहचान साबित करने के लिए भी PAN card का इस्तेमाल कर सकते हैं। PAN card का असली महत्व उस पर छपे 10 अक्षरों के अल्फान्यूमेरिक नंबर्स हैं। ये नंबर यूनिक होते हैं, यानी एक नंबर एक ही व्यक्ति के पास होता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि जिस तरह डीएनए सभी का डिफरेंट होता है, उसी प्रकार सभी का पैन नंबर भी अलग अलग होता है। PAN card नंबर से ही आयकर विभाग को कार्ड धारक से संबंधित विशेष जानकारी मिलती है। आपको बता दें, आयकर विभाग भारत के प्रत्येक व्यक्ति के लिए PAN card जारी करता है। पैन की मदद से इनकम टैक्स का भुगतान करने वाले व्यक्ति का पता चलता है। ऐसे में income tax return, mutual fund लेने और लोन के आवेदन के लिए PAN card काफी जरूरी होता है।
PAN card एक ऐसा कार्ड है जो पहले से ही भारतीयों के लिए पहचान पत्र का काम करता आया है। कुछ कामों के लिए तो PAN card काफी जरूरी होता है, जैसे income tax return, mutual fund निवेश, लोन के लिए अप्लाई करना। हालांकि PAN card जारी करने का मुख्य उद्देश्य एक ही है, सभी की वित्तीय जानकारी रखना, ताकि टैक्स संबंधित लक्ष्य को सरकार पूरा कर सके। और अब सरकार ने सभी की वित्तीय जानकारी अपने पास रखने के लिहाज से PAN card को पहचान पत्र बना दिया है। अब आपके पास कोई कार्ड हो या ना हो, लेकिन PAN card होना जरूरी हो गया है। PAN card क्या है? PAN permanent account number. Tax भरने, बैंक खाता खोलने, निवेश करने आदि कार्यों के लिए कार्ड उपयोग किया जाता है। इसमें पैन नंबर और कार्ड धारक की पहचान संबंधित जानकारी होती है। PAN card नंबर में व्यक्ति का टैक्स और निवेश संबंधित डेटा होता है, इसलिए अपना पैन नंबर पता होना जरूरी होता है। वैसे सरकार के इस फैसले पर आपके क्या विचार हैं? सरकार ने जिस तरह से PAN card को पहचान पत्र बना देने का जो फैसला लिया है, आप इस बारे में क्या कहना चाहते हैं? अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं।